कि भाई रूल्स में ये है कि आपके जो मैलेफिक प्लैनेट्स हैं, जिनको हम कहते हैं मैलेफिक, जो सैटर्न, राहु, केतु, जो मैलेफिक प्लैनेट्स हैं, अगर वो अंदर की तरफ आ गए, एकदम जो कोट चक्र के अंदर आ जाते हैं, स्तंभ के अंदर आ जाते हैं, तो उसमें फिजिकली इलनेस और या डेथ को हम देख सकते हैं कि भाई इंसान के ऊपर बहुत बड़ा संकट आने वाला है। अब ये जो लाइन है ना, ये लाइन को आप एज अ मार्क लाइन नहीं ले सकते। उसका रीजन एक ये है कि मैंने बहुत बार देखा है कि शनि, राहु, केतु जैसे कुंडली में प्लेस होंगे और जो जो हाउसेस को वो लेके चल रहे होंगे, सिग्निफाई कर रहे होंगे, या गोचर में उनकी स्थिति कैसी होगी और उसके अंदाजे से आपको ये पता चल जाएगा कि मान लो किसी का राहु इस समय पांचवें घर में उसके गोचर कर रहा है और वो स्तंभ के अंदर आ गया है, तो उसको इलनेस तो होगी लेकिन उसको उसका इलाज भी हो जाएगा। बट मान लो कि ये जो रूल है ये कहाँ लगेगा आपका, कि मान लो कि भाई शनि केतु, शनि राहु, यानी पापी जो दो ग्रह, पाप के जो दो ग्रह बन जाते हैं, वो स्तंभ के अंदर आ जाए और जो स्तंभ का राजा है, जो उस कुंडली के हिसाब से स्तंभ का राजा बनता है, वो बाहर निकल जाए, तो आप ये मानोगे ना कि भाई आ, महल को तो पूरा लूट लिया, महल के ऊपर पूरा कब्जा हो गया, तो आपकी देह के ऊपर उन लोगों का पूरा कब्जा हो गया। तो इसको इस हिसाब से हम लगा के देख सकते हैं। तो जब हम चार्ट्स पे लगाएंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगी। अब नेचुरल बेनिफिक प्लैनेट्स जो कहे जाते हैं, मेरे हिसाब से जो नेचुरल बेनिफिक प्लैनेट्स है ना, जो शांतिपूर्ण प्लैनेट्स रहते हैं, वो है चंद्रमा, शुक्र, बुध। ये जो तीन प्लैनेट्स है ना, ये जनरली आपको नुकसान नहीं पहुंचाते, मतलब इनमें इतनी क्षमता नहीं है कि भाई ये बहुत ज्यादा नुकसान कर सकें। जब तक अगर इनका कंजंक्शन या इनका जो आ, मिलना किसी और पापी ग्रह से हो जाए, या जो बड़े ग्रह हैं जो एकदम क्रूर ग्रह हैं, जैसे सूर्य के साथ हो जाए या गुरु के साथ हो जाए, तो आपको काफी हानि पहुंच सकती है। इवन मंगल के साथ भी इतना प्रॉब्लम नहीं देते, यानी चंद्रमा, शुक्र और बुध जो है वो मंगल के साथ भी इतना आपको प्रॉब्लम नहीं देंगे, इंसान को कोई ऐसा इतना मेजर वो नहीं आएगा। लेकिन अगर यही प्लेनेट सूर्य के साथ आ जाए या गुरु के साथ आ जाए तो वो बेनिफिक बेनिफिक भी आपको कभी-कभी नुकसान पहुंचा जाते हैं।
और ऑफ कोर्स मैलेफिक के साथ है तो मैलेफिक का जो रूल लगता है वो आपको देखना ही पड़ेगा कि भाई पहले मैलेफिक की आपने ये देखनी है कि दशा लगी है या नहीं लगी है। अच्छा, इसके अंदर जब भी आपने ये Kota Chakra लगाना है किसी के भी चार्ट पे, हमें कुछ प्रिंसिपल्स को नोट करना पड़ेगा। जब हम लगाएंगे तो वो अपने आप हम देखेंगे कि भाई एक तो मारक और बाधक घर हम देखेंगे कि वहां कौन सी राशियां हैं। क्यों देखेंगे उसका रीजन मैं आपको बताती हूँ क्यों। क्योंकि जब हम Kota Chakra लगा रहे हैं और हमने ये कहा कि आपके कोट का राजा, कोट का राजा जो है वो चंद्रमा जिस राशि में बैठता है उसका प्लैनेट, उसका लॉर्ड बनता है। तो यहां से हम सबको एक, अ, अ, हिंट मिलता है कि भाई जब कोट का राजा ही वो राशि का लॉर्ड बन गया, यानी कि हमें वो राशियां भी जरूर देखनी चाहिए Kota Chakra को लगाते हुए कि भाई इस कुंडली के लिए मारक और बाधकेश कौन सी राशियों के लॉर्ड बनते हैं। यानी अगर उनमें से वो जो लॉर्ड बनते हैं वो राजा नहीं बना, वो संतरी बन गए या मंत्री बन गए या उन दोनों में से कुछ भी नहीं बने और वो अंदर आ गए, समझे आप बात कि वो अंदर आ गए, स्तंभ के अंदर आ गए, तो मुझे बताओ कि वो अच्छा होगा या बुरा होगा?
हाँ मैम, बुरा होगा <clears throat> क्योंकि वो बाधकेश है।
बुरा होगा।
हाँ, तो ये रूल जो है ना, ये रूल को भी आपको रखना है, क्योंकि अगर हम जो रूल्स हमें कहे गए हैं हम सिर्फ उनके बेसिस पे चलेंगे तो हमें इतना यू नो सटीक रिजल्ट्स नहीं आते। कितनी बार मैंने देखा है कि हम कुंडलियों को देखते हैं और हम ये कहते हैं कि भैया आपकी तो कोई भी प्रॉब्लमेटिक दशा नहीं चल रही, लेकिन वो मारकेश और बाधकेश का एंट्रेंस, चाहे वो मारकेश बाधकेश आपके चंद्रमा या शुक्र ही क्यों ना हो, बट आपके लिए तो है ना, और वो ही अंदर दिखे, हमने उनको देखा ही नहीं, हमने ये कहा अरे भैया अच्छे वाले बेनिफिक प्लैनेट्स अंदर है। तो ये सारी चीजों को हमें जो है ना नोट करके देखना ही है कि भाई उस कुंडली को जांचने के लिए आपको राजा, मंत्री, उसके बाद उसके मारकेश बाधकेश की राशि वाले लॉर्ड, प्लस उसके बाद, अ, जो बेनिफिक और जो मैलेफिक प्लैनेट्स कहे जाते हैं जैसे, अ, शनि, राहु, केतु, उनकी, अ, प्लेसमेंट चार्ट में वो जरूर आपको देखनी पड़ेगी। अगर <clears throat> कोट स्वामी मध्य भाग तक रहेगा, यानी जो कोट का राजा है वो मध्य भाग तक भी रहेगा तो भी आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाहर चला गया, यानी वो उसके जो थर्ड लेयर आ जाती है उधर तक चला गया और या फोर्थ लेयर तक चला गया, तो आप सोच सकते हो कि भैया अभी टाइम लगेगा आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलने हैं। कोटपाल को हमेशा अप टू जो अलाउड है जाना वो सेकंड लेयर तक जाना अलाउड है, यानी प्राकारा के तक उसको तब तक कोटपाल एंटर कर सकता है। लेकिन दुर्गंतरा या स्तंभ के अंदर अगर कोटपाल आ गया तो हम ये कह देंगे कि भाई इस कोट का जो राजा है उसको उन्होंने हटा के मिलिट्री रूल हो गया, जैसे पाकिस्तान में कितनी बार ऐसा हुआ है, तो वो उस हिसाब से आपको देखने को मिल जाएगा कि भैया आपकी देह के ऊपर जो बाहर के आपके रक्षक थे वही आप पे अटैक करने आ गए। तो वो दो लेयर में रहेगा आ, कोटपाल तो अच्छा रहेगा। और ऐसे ही कोर्ट का जो स्वामी रहता है, कोर्ट का जो राजा रहता है, वो भी अप टू दो लेयर तक रहेगा तो अच्छा रहेगा। अब जो मैलेफिक और बेनिफिक का जो सिस्टम है उसको जब हम लगाएंगे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। हर इंसान के लिए मैलेफिक एंड बेनिफिक अलग अलग ग्रह होते हैं। हर कुंडली के लिए आप ये नहीं कह सकते शनि राहु केतु मैलेफिक हैं। हाँ, ये जरूर हम कह देख सकते हैं कि भाई इनके बेनिफिक ग्रह जो बन रहे हैं कुंडली में, मान लो किसी का शनि और राहु बेनिफिक बन रहा है तो वो ट्रांजिट में इस समय अगर इससे बाहर जा रहा है तो इस और उसकी दशा चल रही है तो हम ये कहेंगे कि हाँ आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहे या आप पे प्रॉब्लम इसलिए आ रही है। बट हर डिफरेंट, हर कुंडली जो है अलग अलग आपने उसको देखना है।